अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़े की recipe लेके आई हूँ। आइए बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी recipe को। ये है बॉयल्ड आलू जो मैंने बॉयल कर लिए हैं पहले। एक ले लूँगी बाउल, इसमें हम जो है आलूओं को छोटा छोटा क्रश करके डाल देंगे।
इसमें देखना कि गुठली ना हो। अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच नमक का, एक चम्मच इसमें डालेंगे ज़ीरे का, एक चम्मच डालेंगे कुटी मिर्च का,
एक चम्मच डालूँगी काली मिर्च का। और अब इनको अच्छी तरह से कर लूँगी मिक्स। आपने ध्यान करना है कि इसमें कोई गुठली ना हो, अच्छी तरह से आपने इसको मिक्स करना है। और ये देखें ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी धनिया हरा। ये डालने के बाद इससे दोबारा से हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखें ऐसे आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखें बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा। अब इसमें मैं डालूँगी टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर के और इसमें डालूँगी मैं bread crumbs, two tablespoon bread crumbs के डालूँगी। ये डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स। ये देखें ये मिक्स हो चुका है। अब हम एक स्लैब लेंगे, इसको खाली करेंगे, अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे और अब इस पे लगा देंगे, ग्रीस कर लेंगे ऑयल को अच्छी तरह से और हाथों को भी अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। अब हम ये लेंगे डो को, अच्छी तरह से इसको पकड़ेंगे और इसको हम एक पेड़े की सूरत में हम बना लेंगे, गोल गोल कर लेंगे। ये देखें ऐसे हमने इसको गोल गोल कर लेना। अब इसको रख देना है हमने स्लैब पे और इसको हम हाथों की मदद से फ्लैट कर लेंगे। ये देखें ऐसे हमने अपने दोनों हाथों की मदद से इसको फ्लैट कर लेना है। ये देखें एक बड़ी सी रोटी जो है तैयार हो चुकी है। अब हम लेंगे एक गिलास, इसकी मदद से हम इसकी एक शेप बनाएंगे। ये देखें ऐसे गोल गोल शेप हमने एक ही साइज़ के हमने जो है शेप हमने बना लेनी है गोल गोल, और एक ही साइज़ के हमने इसको काट लेना है। ये देखें अब हमने इस गिलास ही की मदद से इसको थोड़ा सा दे देना है डिज़ाइन। ऐसे हम इसको दे देंगे डिज़ाइन। ये देखें ऐसे ही बाकी टिक्कियों पे भी हम इसी तरह का डिज़ाइन दे देंगे। आप चाहें तो कोई और भी डिज़ाइन दे सकते हैं। तो हमने दे दिया है ग्लास से डिज़ाइन। और ये देखें बहुत ही मज़ेदार सी हमारी ये टिक्कियाँ जो हैं रेडी हो गई हैं। अब हम इनको करेंगे फ्राई। एक पैन में हमने ऑयल को गर्म कर लिया था और टिक्कियाँ डाल दी हैं। ये देखें ये कितने मज़े की फ्राई हो चुकी हैं। बहुत ही मज़ेदार टिक्कियाँ रेडी हो चुकी हैं। अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनती हैं, लजीज होती हैं, चटपटी होती हैं, मज़ेदार होती हैं। अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।